अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाल ही में कौन कौन से मशहूर ड्रामास ख़त्म हुए हैं? अगर ये ड्रामास आपने नहीं देखे तो फिर आज ही इनको यूट्यूब से देखना शुरू हो जाएं। तो चलिए जानते हैं कि हाल ही में कौन कौन से ड्रामास एंड हुए हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर टेन, सरे राह। सरे राह ड्रामा जैसे अचानक शुरू हुआ वैसे ही ख़त्म हो गया। रवायती अंदाज से हटकर बनने वाले इस ड्रामे को देखने के बाद शायकीन को पाकिस्तानी ड्रामों का सुनहरी दौर याद आ रहा है, जब ड्रामों की कहानियाँ मुआशरती और समाजी मसाइल पर मबनी होती थी। सरे राह मुख्तलिफ ख़वातीन की अलग अलग कहानी है जो अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में मसाइल से दो चार हैं और ड्रामे की अगले एक साथ की झलकियों से ये नतीजा हासिल किया जा रहा है कि इसमें अभी मज़ीद मुख्तलिफ ख़वातीन के किरदार आएंगे जो अपनी फ़ील्ड में मुश्किलात का सामना करती हैं। ड्रामे का स्क्रीन प्ले तेज़ है, जिससे कहानी में जल्दी से पेशरफ्त होती है और देखने वाले को महसूस होता है कि अभी ही कहानी में कोई नया मोड़ आएगा। नंबर नाइन, मेरी शहज़ादी। मेरी शहज़ादी ड्रामा ख़त्म होकर सबको रोने पर मजबूर कर गया। ड्रामा मेरी शहज़ादी शायद पाकिस्तान की तारीख का पहला ड्रामा है जो बरतानिया के शाही ख़ानदान की एक शहज़ादी की ज़िंदगी पर बनाया गया। लेडी डायना को दिलों की शहज़ादी कहा जाता है। यही वजह है कि वो आज भी चाहने वालों के दिल में धड़क रही हैं। अगरचे इस ड्रामे में बादशाहत की जगह सियासत का इंतखाब हुआ है, क्योंकि हमारे समाज में सियासत बादशाहत के मुतरादिफ है, लेकिन शहज़ादी के गिर्द हाला वही है जो शाही शहज़ादी के गिर्द था। इस सारे ड्रामे में जो ख़ास बात है वो ये कि कोई भी स्याह सफ़ेद किरदार नहीं है, ग्रे यानी सुरमई किरदार हैं। हीरो नुमा कोई किरदार मौजूद नहीं। सब दुनियादार इंसान हैं जिनकी तरजीहात में दुनियादारी, ताकत, दौलत और इक़्तिदार पर कब्ज़ा कायम रखना है। इस सब को कायम रखने के लिए नमक की कान में सब नमक भरे हुए हैं और अपने अपने अंदर की आग में खुद भी झुलस रहे हैं और दूसरों को भी ताप दे रहे हैं। सियासत और बादशाहत में ऐसा ही होता है। नंबर एट, फ़र्क। फ़र्क ड्रामे का एंड बहुत ही शानदार था। इस ड्रामे में इसरा की कहानी दिखाई गई है जो एक दुखी ज़िंदगी गुजार रही है और अमीर बनने की ख्वाहिश रखती है। उसकी शादी कमाल हसन से हुई जो उसके वालिद के बॉस हैं। क्या वो बेमोहब्बत शादी में खुश रह सकेगी? क्या वो उधेड़ उम्र आदमी से शादी करने पर पछताएगी? फिर इसरा की कमाल से शादी हो जाती है और जमशेद की किसी और से शादी देखकर दिल टूट जाता है। इसरा के वालिद रात को शराब पीते रहते हैं और अब वो उसे रोकने के लिए नहीं है। आयज़ल नाखुश है क्योंकि वो इसरा को पसंद नहीं करती और अपने वालिद के साथ उसने सुलूक करती है। कमाल उसे खुद को बदलने के लिए समझाने की कोशिश करता है। नंबर सेवन, सियानी। सियानी ड्रामा ख़त्म हुआ, लोगों ने सुख का सांस लिया। ड्रामा सीरियल सियानी, जिसने चैनल के साथ साथ डिजिटल प्लेटफॉर्म यूट्यूब पर भी खूब तहलका मचा रखा था, अली अकबर की हिदायत और सादिया अख्तर की कलम से लिखी गई कहानी में धोखा देने वाले किरदार किस तरह इबरत का निशान बनेंगे और क्या ड्रामे की कहानी मुआफ़ी की जानिब बढ़ जाएगी, ये सब ड्रामे के इख्तिताम पर वाज़ेह होगा। किरण के किरदार के नशीब व फराज ने नाजरीन की पसंदीदगी को मुसलसल अपने शहर में गिरफ्तार कर रखा है।
जिसका मुंह बोलता सबूत ना सिर्फ रेटिंग चार्ट पर मुसलसल सबकत को बरकरार रखना बल्कि डिजिटल प्लेटफॉर्म यूट्यूब पर ट्रेंडिंग में रहने वाले वन बिलियन व्यूज सीरियल्स में शुमार हो रही है। मरकज़ी किरदारों में अनमोल बलोच, उसामा खान, सानिया शमशाद, मोहसिन अब्बास हैदर, इरम अख्तर, टीपू शरीफ, परवीन अकबर, बीना चौधरी, हाशिम भट्ट और दीगर ने यादगार किरदार अदा किए हैं। नंबर सिक्स, मीसनी। मीसनी ड्रामा भी बिलाखिर ख़त्म हो ही गया। मीसनी साहिरा की कहानी है, एक लड़की जो ये सब चाहती है और उसकी परवाह नहीं करती कि रास्ते में किसको तकलीफ़ पहुंचती है। ऐसी लड़की जो कभी अच्छी बेटी, बहन या अच्छी बीवी नहीं रही। मीसनी ड्रामा साहिरा के अमाल और कहानी को घेरे हुए है। एक लड़की जो ये सब चाहती है और इसकी परवाह नहीं करती कि रास्ते में किसको तकलीफ़ होती है। ऐसी लड़की जो कभी अच्छी बहन, बेटी या बीवी नहीं रही। वो एक गरीब घराने में पैदा हुई थी और धोखाधड़ी और चालों से अमीर होने के नामुमकिन ख्वाब देखती है। वो अपनी खूबसूरती को लोगों के दिलों और ज़िंदगियों को छीनने के लिए बतौर हथियार इस्तेमाल करती है। ये के बाद देख रहे दो भाइयों का शिकार करते हुए साहिरा अपनी गदाराना वजूहात की बिना पर ख़ानदानी बंधन को ख़त्म कर देती है और ख़ानदान को अलग कर देती है। वलीद का छोटा भाई जैद पहले साहिरा की चालों का शिकार होता है और उसके फरेब के बाद दिल टूट जाता है। वलीद का भी यही अंजाम होता है जब साहिरा जानबूझकर उसकी ज़िंदगी में दाखिल होती है और उसे अपने शहर में आमादा करती है। नंबर फाइव, तिनके का सहारा। तिनके का सहारा रिसेंटली Ended ड्रामा है। शादी एक जुआ है के मौजू पर बनने वाला ड्रामा तिनके का सहारा इसको चैलेंज कर रहा है। शायद इसी बुनियाद पे ड्रामा लिखा और पेश किया जा रहा है कि ये कितना जुआ है और कितना इख्तियार, जेब में है क्या और लगा क्या रहे हैं, दौलत और मोहब्बत में सहारा कौन बनता है। जुए की दौलत के बारे में कहा जाता है कि ये जैसे आती है वैसे ही चली भी जाती है। ड्रामा हसीन तरीन सीन से शुरू होता है कि लगता था कोई रोमानवी सी कहानी ख़ज़ां के खुश्क और सुर्ख पत्तों के साथ हम पे छा जाएगी, लेकिन मजाल है जो ऐसा कुछ हुआ हो। कदर और दुरिया ड्रामे के मरकज़ी किरदार हैं। ये किरदार हीरो नहीं बल्कि मुआशरे का वो अक्स हैं जो दिखाया गया है। नंबर फोर, प्यारी मोना। प्यारी मोना हाल ही में ख़त्म होने वाला सीरियल है। सनम जंग ने मोना नामी ड्रामे में फरबा लड़की का किरदार अदा किया है और ये पहला मौका है कि उन्होंने इजाफी वज़न रखने वाली लड़की का किरदार अदा किया है। उन्होंने कहा कि उन्होंने ड्रामे के लिए अपना वज़न पाँच किलो बढ़ाया, जबकि शूटिंग के दौरान उन्होंने जिस्म को मोटा दिखाने वाले लिबास का इस्तेमाल किया। मुआशरे के आम अफराद का ख्याल होता है कि पतली लड़की खूबसूरत होती है और शोबिज़ में भी यही समझा जाता है कि कम वज़न वाली लड़की ही हीरोइन होती है। जिस तरह दुनिया में हर तरह की जिसामत रखने वाले लोग हैं, इसी तरह तमाम जिसामत की हामिल लड़कियां भी हीरोइन होती हैं और वो खूबसूरत भी होती हैं। नंबर थ्री, बहरूप। ड्रामा सीरियल बहरूप की कहानी अब अपने इख्तिताम को पहुंच गई है। पहली किस्त से नाजरीन को अपने शहर में जकड़ लेने वाली इस ड्रामा सीरियल की आखिरी किस्त मंगल की शब नौ बजे पाकिस्तान के सबसे मकबूल एंटरटेनमेंट चैनल जियो टीवी से नशर की गई थी।
ड्रामे की दिलकश कहानी को रुखसाना निगार ने तहरीर किया है, जबकि अली अकबर की हिदायत में इस सीरियल की हसीन और दिलकश अक्सबंदी की गई। शानी अरशद की आवाज़ और कंपोजिशन के साथ साबिर ज़फ़र के लिखे गीत ने भी अवाम को अपने सुरों में डुबोए रखा। टेलीविज़न की रेटिंग के साथ साथ डिजिटल मीडिया के प्लेटफॉर्म यूट्यूब पर भी इस ड्रामे की कहानी ने लोगों को अपना गरवीदा बनाया। प्रोड्यूसर अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी की प्रोडक्शन में तैयार किए गए इस ड्रामे की कहानी में बहरूप चेहरों पर से कितने नकाब उतरेंगे, ये सब आखिरी किस्त में दिखाया गया। Number two, Jhoom. Seventh sky entertainment की ड्रामा सीरियल झूम अब अपने इख्तिताम पर आ पहुंची है। मारूफ नावल निगार और ड्रामा निगार हाशिम नदीम खान के कलम से लिखी गई इश्क की इस हसीन दास्तान में हारून कादवानी, ज़ारा नूर अब्बास के हमरा उस्मान पीरजादा, ज़ैनब कयूम और जावेद शेख की हकीकत से करीब तर अदाकारी ने देखने वालों पर सहर तारी किए रखा। नाजरीन की सताइश से तहलका खेज़ आगाज़ करने वाले ड्रामा सीरियल ने रेटिंग चार्ट पर साल की ना सिर्फ नौ इशारिया दो की बुलंद तरीन सतह को छुआ, बल्कि ताहाल मद्दे मुकाबिल तमाम प्रोग्राम्स पर बेशतर सबकत को भी बरकरार रखा। डिजिटल प्लेटफॉर्म यूट्यूब पर अपने प्रमोशन, ओ एस टी और एक साथ पर 350 मिलियन से ज़ायद व्यूज़ की पजीराई के साथ ड्रामा सीरियल झूम की तरक्की का सफ़र अब भी जारी है। अली फैज़ान अंचन की हिदायत में चाहत के वादे, उसके दोनों गीतों की सूरत इसके किरदारों के साथ नाजरीन के हवास पर अपना नक्श छोड़ रहे हैं। नंबर वन, तेरे बिन। ड्रामा सीरियल तेरे बिन हाल ही में ख़त्म हुआ है। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की आखिरी किस्त यूट्यूब पर 44 मिलियन व्यूज़ के साथ सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली वीडियो बन गई है। ड्रामा सीरियल तेरे बिन ने न सिर्फ रेटिंग चार्ट पर गुज़श्ता तीन साल की सबसे बुलंद तरीन रेटिंग को सर किया, बल्कि डिजिटल प्लेटफॉर्म पर दो इशारिया नौ बिलियन व्यूज़ का एजाज़ भी हासिल किया। ड्रामे की शानदार कामयाबी को मद्देनज़र रखते हुए प्रोड्यूसर अब्दुल्ला कादवानी ने ड्रामे का सीज़न टू बनाने का ऐलान कर दिया है। ड्रामे में अदाकारा युमना ज़ैदी ने मरकज़ी किरदार निभाया, जबकि उनके मद्दे मुकाबिल अदाकार वहाज अली हैं। नाजरीन की जानिब से दोनों की जोड़ी को बेहद पसंद किया गया। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।